हे गाइस आल टेक अपडेट चैनल में आप सभी का बहुत बहुत सुवावत है आज हम कम प्रिजन करने वाले हैं उप्पो वीवो के दो लेटेस्ट मॉडल और वीवो वाई 15 का दोनों ही 17,000 के रेंज का सबसे बैस्ट फोन है लेकिन इन दोनों में से कौन से बैस्ट है यही इस वीडियो में हम जानेंगे विचल यह बिना टाइम को हुआ वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और बेल के आइकन को प्रेस करिए जिससे आपको और नौटिफिक अचो हुआ। इस पोन के स्पैसिकेशन कमाल के हैं। सबसे पहले डिस्पले की बात कर लेते हैं तो इस फोन में आपको 6.3 इंच की यू नौच वाली डिस्पले देखने को मिलेगी जो की बहुत ज़्यादा कमाल की है। इस फोन में कमाल का फीचर्स यह भी है कि अबहे त लिए है और जो 2 Megafixels है वो Depth Enabled के लिए है फ्रेंट कामरे की बात करें गाइस तो फ्रेंट कामरे में 16 Megafixels दे रखा है जिसमें आप एक अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हैं इस फोन की एक और खास्यत है इस फोन में बैटरी बैक अप बहुत सदक कमाल का है इस फोन का जो बै इस फोन में आप अलग से Memory Card भी लगा सकते हो 256 GB तक तो है ना कमाल की चीज़ उसके बाद से अगर इसके प्रोसेसर की बात करें गाइस तो इस फोन में आपको Mediatek का 6762 वाला Helio P22 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि अच्छा प्रोसेसर है जिसमें आप गेमिंग वगार का भी experience ले सकते हो तो आप चलिए compare कर लेते हैं ओपो F11 से कौन सा फोन आपके लिए best है तो यह था अभी तक कर वीवो Y15 अब देख लेते हैं ओपो F11 के features को तो चलिए F11 पर चलते हैं गाइज ओपो F11 लॉंच हुआ माई 2019 में जैसा कि वीवो Y15 लॉंच हुआ था दोनों ही एक ही मन्त में लॉंच हुए थे बस डेट का थोड़ा बहुत फर्क था ओपो F11 में आपको डिस्प्ले जो है देखने को मिलेगी 6.5 इंच की जबकि वीवो Y15 में आपको 6.3 इंच की देखने को मिलेगी तो यहां पर थोड़ीसी दिस्प्ले बढ़ी है वेवो F11 की वीवो Y15 से अगर इसके कामरे की बात करें ओपो F11 में आपको बाज़िवे बचस यहां देखने को मिलेगा 48 मेगा पिक्सल प्लस 5 मेगा फिक्सल का 48 मेगा फिक्सल यह आपका रियर कामरा है और 5 मेगा फिक्सल आपका depth camera है, overall देखाएं तो camera quality लगबग same होगी दोनों के recording लेकिन अगर फिर भी अगर थोड़ा सा मतलब practically देखें तो open f11 camera की quality ज्यादा best आपको देखने को मिलेगी, ये phone जो है दो variant पे आता है, 4GB RAM 64GB internal storage के साथ, 6GB RAM 128GB internal storage के साथ, ठीक है, लेकिन ये phone थ specifications के recording ये दो variant पे आपको देखने को मिलेगा, जबकि Vivo Y15 single variant पे है, 4GB RAM 64GB internal storage, अब चलिए, इसके battery backup की बात कर लेते हैं, तो open f11 में आपको 4020 mAh की battery देखने को मिलेगी, जबकि Vivo Y15 में आपको 5000 mAh की battery देखने को मिलेगी, प्रोसेसर की बात कर लेगा, तो यहाँ पे open f11 में आपको प्रोसेसर देखने को मिलेगा, media tech Helio P70 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, ओपो f11 में, और यह जो है 12 nanometer पे काम करता है, ठीक है, अगर android OS की बात करें, तो open f11 में android 9.05 version मिलेगा, और जो इसका color OS है, वो आपको एकदम latest 6 version पे देखने को मिलेगा, तो overall अगर इस specifications की हैं, तो दोनों phone के specifications लगभग सेम हैं, ठीक है, लेकिन वोरेट चेंज होता है, तो open f11 का 6GB RAM वाला phone ज्यादा best आपको पढ़ेगा, लेकिन अगर 4GB RAM पे आप phone purchase कर रहा है, तो दोनों ही phone best है, आप दोनों में से कोई phone ले सकते हैं, यहां मैं compare में दोनों ही phone को suggest करेंगा, क् कि दोनों ही phone best है, आपको कौन से phone जाजा best लगा मुझे comment box में जरूर बताएगा, आज के लिए इतना यह वीडियो पसंद आतो वीडियो को like करेंगा, चनल को subscribe करना विलकुन बूलेगा, thank you so much